नाजिस्तान के मुख्य मंत्री स्रिमती बसुंद्रा राजे जी केंद्र में मंत्री परिशत के मेरे साथी स्रिमान धर्मेंदर प्रदान जी अर्जुन राम मेगवाल जी स्री आर चोद्री जी बीपी चोद्री जी गजेंद्रसी सेखावत जी राज्य सरकार के मंत्री स्रिमान सुरेंद्र गोहल जी स्रिमान अमरा राम जी सुरेंद्र पाल सी जी स्रिमान पुष्पेंद्र सी जी ओटाराम देवासी जी स्रिमती कमसा मेगवाल जी साउसद में हमारे साथ ही स्रिमान देव जी पटेल करनल सोना राम जी सिमान राम नान जी डुडी सिमान नारायन लाल पंचारिया जी और विशाल संख्या में पदारे हुए मेरे प्यारे भाईयों और बहनों थम्मा गणी नबश्चार दो दिन पहले ही हिंदुस्तान के हर कौने में मकर संक्रांती का पर्व मना गया और मकर संक्रांती के बाद एक प्रकार से उत्क्रांती का संके जुड़ा हुआ होता है संक्रांत के बाद उन्नती अंतर नहीत होती है मकर संक्रांत के पर्व के बाद राजस्तान की धर्ती पर पूरे हिंदुस्तान को उर्जावान बनाने का एक एहम प्रयास एक एहम इनिसेटिव एक एहम प्रकल्प उसका आज कार्य आरंब हो रहा है मैं बसुंद्रा जी का और धर्मेंद्र प्रधान जी का इस बात के लिए अभिनंदन करना चाहता हूँ को उन्हों ने कार्य आरंब करने का कारकम बनाया और इसके कारण आने वाले दिनों में कोई भी सरकार हो कोई भी नेता हो जब पत्थर जड़ेगा तो लोग पूछेंगे पत्थर तो जड़ दिया कारिया आरंब की देख तो बताओ और इसलिए इस कारकम के बात पूरे देश में एक जागरुक्त आएगी कि पत्थर जड़ने से लोगों को गुमराह नहीं किया जा सकता है जब कारिया आरंब होता है तब सामान्य मानवी को विस्वास होता है मुझे खुसी है इस पूरे शेत्र की विकास यात्रा में सरीक होकर के ये कारिया रंब का मुझे सवभाग ये प्राप्त हुआ है और जब मुझे पूरे प्रोजेक्ट की डिटेल दे रहे थे अपसर सारी बारी क्या बता रहे थे अभी सब कुछ बता दिया उन्होंने उनको लगा कि प्रदान मंत्री जी को उन्हें सारी जानकारी दे जी है तो मैंने उनको पूछा उद्गार्ण की तारिक बताईए और मुझे भी स्वास दिया गया है कि जब देश आज़ादी के 75 साल मनाता होगा 2022 भारत के वीरों ने आज़ादी के सेनानियों ने किसी ने अपनी जवानी जेलों में खपा दी किसी ने फासी तक्त पर चरकर के वंदे मात्रम के नाज को ताकतवर बनाया आज़ाद हिंदुस्तान भव्य भारत दिव्य भारत इसका सपना देखा देश आज़ाद हुआ 2022 में आज़ादी के 75 साल हो जाएंगे यह हम सब का दाईत्व है हर हिंदुस्तानी का दाईत्व है 125 करोण नागरिकों का दाईत्व है कि हम 2022 में जो सपने आज़ादी के दिवानों ने देखे थे वैसा हिंदुस्तान बना करके उनके चरणों में समर्पित करेंगे यह समय संकल्प से सिद्धी का समय है आज यहाँ पर आपने संकल्प लिया है कि 2022 तक इस रिफाइंद्वी का कारियारंब कर देंगे मुझे विश्वा से यह संकल्प सिद्धी बन करके रहेगा और जब देश आज़ादी के पतातर साल मनाता होगा तब यहाँ से देश को नई उर्जा मिलना प्रारंब हो जाएगा और इसलिए मैं राजस्तान सरकार को सिमान धर्मेंद्र जी के विभाग को भारत सरकार के प्रयासों को और आप सभी मेरे राजस्तान के भाईयों बहनों को बहुत बहुत सुबकामनाई देता हो बाण मेर की धर्ती ये वो धर्ती है जहां रावल मल्लिनाथ संत तुलसा राम माता रानी भट्यानी नागनेची माता संत इस्वर्दास संत धारूजी मेग न जाने कितने अंगनीत सात्वी संत जगत के आशिरवाद से पली बड़ी ये बार मेर की धर्ती मैं आज उस धर्ती को नमन करता हूँ पजपद्रा की धर्ती स्वाधिन्ता सेनानी स्वर्गिय गुलाब चन जी सालेचा की कर्म भूमी गांदी जी के नमक सत्याग्रा के पहले उन्होंने यहाँ पर नमक सत्याग्रा का नेत्रुत्व किया था इस खेत्र में पीने का पानी लाने में ट्रेन लाने में पहला कॉलेज खोलने में गुलाब चन जी को हर कोई याद करता है मैं पजपद्रा के इस सपुद को भी प्रणाम करता हूँ भाईयो बहनो मैं आज इस दर्ती पर भरोसी से खावजी को भी याद करना चाहता आधुनिक राजस्तान बनाने के लिए संकटों से मुक्द राजस्तान बनाने के लिए और इस बाड मेर में इस रिफाइंडी की सबसे पहला कलपना करने वाले बेरोसी से खावजी को भी मैं आज स्मरण करता हूँ आज मैं जब बाड मेर की धर्ति पर आया हूँ तो है आउपति सबसे मैं आगरह करता हूँ कि हम सब अपने अपने इस्त देवता को प्रार्थना करें कीशी धर्ति के सपूत स्रिमान जस्वन सिंग जी उनका स्वास्ट बहुत जल्दी अच्छाइए हो जाए और उनके अनुभाव का लाफ देश को मिले हम सब उनके उत्तम स्वास्त और जल्दी स्वास्त हो करके हमारे बीच आए ऐसी प्रार्थना हम सब करें और इश्वर हमारी प्रार्थना सुनेगा हाईो बेनो दुर्बाग्य से हमारे देश में इत्यास को भुला देने की परंपरा रही वीरों को उनके त्याग और बलिदान को हर पीडी ने मान सम्मान के साथ स्मर्ण करके नया इतिहास बनाने की प्रेणा मिलती है और वो लेते रहना चाहिए आपने देखा होगा इजराइल के प्रधान मंत्री इन दिनों भारत की यात्रा पे आये हुई चौदा साल के बाद वे यहां आये हैं और देश आजाद होने के बाद मैं पहला प्रधान मंत्री था जो इजराइल की धर्ती पर गया था और मेरे देश वासी मेरे राजस्तान के वीरो आपको गर्ब होगा कि मैं इजराइल गया समय की ठीचा तानी के बीच भी मैं हाइफा गया और वहां जाकर के प्रथम बिश्वयुद में हाइफा को मुक्त कराने के लिए आज से सो साल पहले जीन वीरों ने बलिदान दिया था उन्हें स्रधा सुमन अर्पित करने गया था और उसमें नेत्रुत्व किया था इसी धर्ती के वीर संतान मेजर दल्पत्सी जी ने मेजर दल्पत्सी शेखावत सो साल पहले इजरायल की धर्ती पे प्रथम विश्वयुद्ज का नेत्रुत्व करते हुए हाइफा को मुक्त किया था दिल्ली में एक तीन मुर्ती चौक है वहां तीन महापुर्शों के वीरों के साथ मुर्तिया है इजरायल के प्रधान मंतर हिंदुस्तान आते ही हम दोनों सबसे पहले इस तीन मुर्ती चौक में गए वो तीन मुर्ती चौक उस मेजर दल्पजी के बलिदान की याद में बना हुआ है और आए इस बार हमने इजरायल के प्रधान मंतरी भी वहां नमन करने आए हम दोनों वहां गए और उस तीन मुर्ती चौक का तीन मुर्ती हाइफा चौक ताकि इस याद रहे मेजर दल्पजी से खावत याद रहे मेरे राजस्तान की वीर परंपरा याद रहे ये काम अभी दो दिन पहले करने का मुझे सवबागे मिला भाई जी बेनो ये वीरों की धर्ती है बलिदानियों की धर्ती है शायद बलिदान की कोई इतिहास की घटना ऐसी नहीं होगी कि जिसमें मेरी इस वीर धर्ती के महापुरुशों का रक्त से उसको अभीशिक तना हुई हो और मैं ऐसे सभी वीरों को आज यहां प्रणाम करता हूँ भाई यो बेनो राजस्तान में तो मैं पहले बहुत आता था संगर्थन का काम करने के लिए आता था पडोसी की का मुख्यमंत्री रहा उसके कारण आता रहता था इस इलाके में भी कई बार आया हूँ और हर बार एक बात सामान ये मानवी के मुख से तुनता रहता था कि राजस्तान में कॉंगरेस और अकाल ये जुड़वा भाई है जहां कॉंगरेस जाएगी वहां अकाल साथ साथ जाता है और वसुंद्रा जी के भागे में लिखा हुआ है जब भी उनको सेवा करने का मोका मिला इस सूखी धर्ती को पानी मिलता रहा भाई ये बहनों लेकिन हमें इस से भी आगे जाना है राजस्तान को आगे लेके जाना है राजस्तान के विकांस की याफ्रा को देश के विकांस में एक नई तांकत देने वाला राजस्तान है और वो राजस्तान की धर्ती पर करके दिखाना है भाई यो भेनों अभी हमारे दर्मिंद्र जी सिकायद कर रहे थे बसुंद्रा जी सिकायद कर रही थी उनकी सिकायद सही है लेकिन ये सिरफ बाडमेर की रिफाइनरी में हुआ है क्या क्या सिरफ पत्थर यहीं पर जड़ करके फोटोल खिचवाई गई है क्या क्या पत्थर यहीं पर लगा करके लोगों या आथ में दुल जोगी गई है क्या जो लोग जड़ा रिसर्च करने के आदी है बाल की खाल उधेड़ने की जो ताकत रखते है मैं ऐसे हर किसी को निमंत्रन देता हूँ कि जड़ा देखो तो सही कॉंग्रेज सरकारों की कार्यशाईली कैसी रही थी बड़ी बड़ी बाते करना जनता जनारदन को गुम्रा करना ये कोई सरफ बार्डमेर की रिफाइनरी से जुड़ा हुआ मतला नहीं है ये उनकी कार्यशाईली का हिस्सा है उनके सभाव का हिस्सा है जब मैं प्रदान मंत्री बना बजेट देख रहा था और मैं रेलवे बजेट देख रहा तो मेरा ज़रा सभाव है मैंने पूछा कि भाई ये रेलवे बजेट में हम इतनी इतनी गोशनाई करते है ज़रा बताओ तो पीछे क्या हुआ है आप चौक जाएंगे भाईयो बेनो आपको सदमा पहुचेगा भारत की संसर्थ लोकतंत्र का मंदीर है वहाँ देश को गुमरा करने का हक नहीं होता है लेकिन आपको जानकर गहरानी होगी कई सरकारे आई और गई रेलवे बजेट में पंद्रा सो से जादा पंद्रा सो से जादा ऐसी ऐसी योजनाओं की गोशनाएं की गई जो आज उसका नामो निशान नहीं है वैसे ही कागज पर लटकी पड़ी है हम आये हमने फैसला किया कि कुछ पल की तालियां का पाने के लिए संसद में जो सदस से बैटे हैं वो अपने इलाके में कोई रेल का प्रोजेक आ जाए तो ताली बजा दे और रेल मंत्री खुश हो जाए बाद में कोई पुछने वाला नहीं यही सिलसिला चला हमने आकर के कह दिया कि रेल बजेट में यह बावाई लूटना और जूठी तालिया बज़वाने का कारकम बन जितना होना तय है इतना ही बताईए एक दिन आलोचना होगी लेकिन देश को धीरे धीरे सही बोलने की सही करने की ताकत आएगी और यह काम हम करना चाहते इतना ही नहीं आप मुझे बताईए वन रैंक वन पेंशन मेरे फोज के लोग यहां बैटे हुए है फोजियों के परिवार जेनी हां बैटे हुए है 40 साल वन रैंक वन पेंशन इसकी मांग नहीं उठी थी क्या फोज के लोगों को बारी बारी से बादे नहीं किये गए थे हर चुनाओ के पहले इसे बुनाने का प्रयास नहीं हुआ था यह उनकी आदत है 2014 में भी आपने देखा होगा 55 निमृत फोज के लोगों को बिठा करके फोटो निकलवानी और वन रेंग वन पेंशन की बाते बुनानी यह करते रहें और बाद में जब चानों तरब से दबाव पड़ा और जब मैंने 13 सितंबर 2013 15 सितंबर 2013 रिवाडी में बुद्पुर्वस्वाइनिकों के सामने गोठना की कि हमारी सरकार आएगी वन रेंग वन पेंशन लागू करेगी तब आनन फानन में अफरा तफरी में जैसे यहां रफ रिफाइनरी का पत्थर जड़ दिया गया उन्होंने इंट्रिम बजेट में 500 करोड रुपिया वन रेंग वन पेंशन के नाम पर लिख दिया देखिये देश के साथ इस प्रकार का दोका करना और फिर बुनाते रहें चुनाओं में कि देखिये वन रेंग वन पेंशन के लिए बजेट में हमने पैसा दे दिया पैसा दे दिया हम जब सरकार में आए तो हमने का आथ कलो भाई वन रेंग वन पेंशन लागू करो हमने वादा किया है तो आप सर्व समय भी ताते रहेते थे मैंने का हुआ क्या भाई क्यों नहीं हो रहा है आपको जान करके हरानी होगी बजेट में 500 करोड लिखा गया था लेकिन दफ्तर के अंदर ये वन रेंग वन पेंशन है क्या ये वन रेंग वन पेंशन के पात्रता किसकी है उसका आर्थिक बोज कितना आएगा इनको कैश आप भरान होंगे सिरफ रिफाइन दिवी कागज पे थी, वहां तो वन रेंग, वन पेंशन कागज पे भी नहीं था न सूची थी, न योजना थी, सरफ चुनावी बादा भाईयो बहनो, उस काम के एक प्रती मेरी प्रतिवत्य सा थी लेकिन कागज पे चीजे इखठी करते करते, मुझे डेड़ सान लग गया सब विखना पड़ा था, पूर्व सहिनिकों के नामों का ठिकाना नहीं मिल रहा था संक्या सही नहीं मिल रही थी, महरान का, देश के लिए मरने मिटने वाले फोजियों के लिए सरकार के पाँ सब विखरा पड़ा था, समेड़ते गए, समेड़ते गए तिरी हिसाम लगाया, कितने पैसे लगेंगे, भाईयों बेनों ये पांसो करोड रुपिया, तो मैंने सोचा साइद, हजार करोड होगा, पंद्रा सो करोड होगा, दो हजार करोड होगा, जब हिसाब जोडने बैठा, तो भाईयों बेनों, वो मामला बारा हजार करोड रुपिये से भी जादा हो गया, बारा हजार करोड, अब komt पांगरेस परटी, ये भाईयों बारा हजार करोड में कर रही थी, क्या उसमें इमान धारी थीघी क्या, क्या सच्मय फोजियों को कुछ देना चाहते थे क्या, क्या फोज के निवर्थ सनानियों के प्रती IMAन धारी थी क्या, उस समय के वित्मत्री इतने तो कच्छे नहीं थे लेकिन पांसो करोड रुपिया का टीका लगा करके जैसे यहाँ पथर जड़ दिया वहाँ पर बजेट में लिग दिया और हाथ उपर कर दिये भाई यो बेनों हमें करीब 12,000 करोड से जादा बोज आया तो मैंने फोच के लोगों को बुलाया मैंने का भाई मैंने बादा किया मैं बादा पुरा करना चाहता हूँ लेकिन सरकार की तीजोरी में इतनी ताकत नहीं है कि एच साथ 12,000 करोड पर निकाल दे ये लोग तो 500 करोड की बात करके चले गए मेरे लिए 12,000 करोड निकालना है इमानदारी से निकालना है लेकिन मुझे आपकी मदद चाहिए फोच के लोगों ने मुझे कहा परदान मुंत्री जी आप हमें सर्मिंद की सर्मिंदा मत कीजिए आप बताईए आप हमसे क्या चाहते हो मैंने का मैं और कुछ नहीं चाहता भाई आपने देश के लिए बहुत कुछ दिया है लेकिन मेरी मदद कीजिए मैं एक साथ 12,000 करोड रुपया नहीं दे पाऊंगा अगर मुझे देना है तो देश के गरीबों की कई योजनाओं से निकालना पड़ेगा गरीबों के साथ अन्याय हो जाएगा तो मैंने कहा कि मेरी एक रिक्वेस है क्या मैं इनको चार टुकड़ों में दू तो चलेगा मेरे देश के वीर सैनीक 40 साल से जिस वन रैंक वेन पेंशन को पाने के लिए तरस रहेते लड रहेते देश में ऐसा प्रधान मंत्री आया था जो प्रतिबत था बेच चाहते तो कह देते कि मोदी जी सब सरकारों ने हमें ठगा है हम अब इंतिजार करने को तयार नहीं है आपको देना है तो अभी दे दो वरना आपका रास्ता आपको मंजूर हमारा रास्ता हमें मंजूर कह सकते थे लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया मेरा देश का फोजी यूनिफाम उतारने के बाद भी तन से मन से रदे से फोजी होता है देश हीत जीवन के अंतिकांस तक उसकी रगों में होता है और एक पल के बिना एक पल के बिताए बिना मेरे फोज के भाईयों ने कह दिया प्रदान बंत्री जी आपकी बात पर हमें भरोचा है बने चार टुकड़े करने पड़े छे करने पड़े आप अपनी फुरसत से किजिए बस एक बार निर्णे कर लिजिए हम जो भी निर्णे करेंगे मान लेंगे भाईयों भनो यह निम्रुत फोजियों की ताकत थी कि मैंने निर्णे कर लिया और अब तक चार किस्त दे चुका हो दस अजार साथ सो करोड रुप्या उनके खाते में जमा हो गए ये देश में ऐसी सरकारे चलाना ये इनकी आदत हो गई थी आप मुझे बताईए गरीबी हटाओ गरीबी हटाओ चार दसक से सुनते हुए आये हो कर नहीं आये हो गरीबों के नाम पर चुनाओ के खेल देखें हैं कर नहीं देखें लेकिन क्या कोई गरीब के भनाई के लिए योजना नेजर आती है कहीं नेजर ने आयेगी आजादी के सतर साल के बाद भी वो यही कहेंगे जाओ घड़ा खोदो और शाम को कुछ ले जाओ और दादाना पानी कर लो अगर अच्छी तरह देश की विकास की चिंता की होती तो मेरे देश का गरीब खुद गरीबी को पनात करने के लिए पूरी ताकत के साथ खड़ा हो गया होता है हमारी कोशिज ए एमपार्मेंट पूर गरीबों का सद्रक्ति करन बैंकों का राच्छी अकरन हुआ लेकिन गरीब के लिए बैंक के दरवाजे नहीं खुदे इस देश के तीस करोड से ज़्यादा लोग बैंकों का राच्छी अकरन गरीबों के नाम पर किया गया लेकिन बैंक के दरवाजे तक नहीं पहुच पाया आजादी के सतर साल बाद जब हम आए हमने निर्ड़ किया हमारे देश का गरीब भी आर्थिक विकास याथ्रा की मुख्य धारा में उसको भी जगा मिलनी चाहिए और हमने प्रधान मत्री जंदन योजना की आज करीब 32 करोड ऐसे लोग जिनके बैंक में खाते खोल दिये गए और भाईयों बैंक का खाता खोला तब हमने कहा था कि गरीबों को एक भी रुपिया दिये बिना बैंक का खाता खोलेंगे जीरो बैलेंस से खोलेंगे लेकिन मेरे देश का गरीब कहने को भले गरीब हो जिन्दगी पर गरीबी से जूचता हो लेकिन मैं ने ऐसे मन के अमीर कभी देखे नहीं है जो मन का अमीर मेरा गरीब होता है मैंने ऐसे अमीरों को देखा है जो मन के गरीब है और मैंने ऐसे गरीबों को देखा है जो मन के अमीर है हमने कहा कि जीरो बैनेंस से बैंक का खाता खुलेगा लेकिन गरीब को लगा नहीं नहीं कुछ तो करना चाहिए और मेरे प्यारे भाईयों बहनों आज मुझे खुशी से आप सो कहते हुए गर्व होता है कि इन जीन गरीबों का जीरो एकाउंट जीरो बैलेंस एकाउंट रना था आज उन गरीबों ने 72,000 करोड रुपिया प्रदान बत्री जंदन योजना बैंक एकाउंट में जमा किया अमीर बैंक से निकालने में लगा है मेरा गरीब इमान दारी से बैंक में जमा करने में लगा गरीबी से लड़ाई कैसे लड़ी जाती है भाई यो बेनो आपको मालूम है अगर गैस का चूला चाहिए तो कितने नेताओं के पीछे घूना पड़ता था छे-छे महिने तर एक पार्लामेंट के मेंबर को 25 कुपन मिलती थी कि आप एक साल में 25 परिवारों को गैस का कनेक्शन दे करके अबलाइज कर सकते हो और कुछ ऐसे भी MP की खबरें आया करती थी को कुपन को भी ब्लैक में बेच देते थे भाईयो बहनो क्या आज भी मेरी गरीब मा लकडी का चूला जला करके क्या गरीब का कन्यान ऐसे होगा हम ने फैसला लिया कि मेरी गरीब माताए बहने जो लकडी का चूला जला करके दूए में खाना पकाती है एक दिन में चार सो सिगारेट का दूआ उसके शरीर में जाता है और घर में जो बच्चे खेलते हैं वो भी दूएं के मारे मारे जाते हैं भाईयो बहनो हमने बिड़ा उठाया गरीब का भला करना है नारों से नहीं होगा उसकी जिन्दगी बतली होगी और हमने उजवला योजना के तहट अब तक तीन करोर तीस लाग परिवारों में गैस का कनेक्शन पहुँचा दिया लकडी का चुला जूए किये मुसिबते इन करोरों माताओं को बुक्त कर दिया आप मुझे बताएए हर दिन जब चुला जलाती होगी गैस पर खाना पकाती होगी वो मा नरेंद्र मोदी को आश्रिबाद देगी के नहीं देगी वो मा हमारी रक्षा करने के लिए प्रण लेती होगी कि नहीं लेती होगी क्यों उसे प्रता है कि गरीबी से लड़ाई लड़ने का ये सही रास्ता अब लज़र आ रहा है भाईयों बैनों आजादी के सतर साल के बाद अठारा हजार गाउं जहां बिजली न पहुँची हो आप मुझे बताइए हम 21 सदी में जी रहे हैं लेकिन वो तो अठारवी शताबदी में जीने के लिए मजबूर है उसके मन में सबाल उड़ता है क्या ये आजादी है क्या ये लोग कंत्र हैं ये मैं बटन दिवा करके सरकार बनाता हूँ क्या ये सरकार है जो मुझे आजादी के सतर साल के बाद भी मेरे गाउं में बिजली नहीं पहुचाती है और भाईयों भेनों ये 18,000 गाउओं को बिजली पहुंचाने काम ने बिड़ा उठाया अब करीब 2,000 गाउओं बचे हैं काम चल रहा है तेजी से 21 सदी की जिन्दगी जीने के लिए उनको आउसर मिला आज आज जी के 70 साल बाद आज भी चार करोड से जादा परिवार ऐसे हैं जिनके घर में बिजली का कनेक्शन नहीं है हमने बिड़ा उठाया है जब मातमा गांधी के 150 वी जहनती होगी तब तक इन चार करोड परिवारों में मुफट में बिजली का कनेक्शन दे दिया जाएगा उसके बच्चे पढ़ेंगे गरीबी से खिलाब लड़ाए लड़नी है तो गरीबों को एमपावर करना पड़ता है ऐसे अनेक्शीजे हम लेकर के चल दिये हैं भाईयों बेनों ये रिफाइनरी भी यहां की तक्दीर भी बढ़लेगी यहां की तस्वीर भी बढ़लेगी इस मरू भूमी में जब इतना बड़ा उद्योग चलता होगा आप कल पना कर सकते हैं कि कितने लोगों की रोजी रोटी का प्रबंध होगा और वा काणखाने की चार दिवारी में रोजगार मिलता है यहां उसके बहार एक चेंग चलता है अने उसके समर्थन में छोटे छोटे उद्योग लगते हैं इतने बड़े उद्योग के लिए इंफास्ट्रक्चर लगता है पानी पहुंचता है बिजली पहुंचता है गेस पहुंचता है अप्टिकल फाइबर नेटवर्क पहुंचता है एक प्रकार से पूरे खेत्र की आर्थिक उसका मांदण बदल जाते हैं और जब इसक प्रकार के लोग आएंगे बड़े बड़े बाबू यहां रहते होंगे तो अच्छे शिक्षा से उस्थान भी अपड़े आप वहां बनने लगेंगे जब इतनी बड़ी मात्रा में देश भर्चे लोग यहां काम करने के लिए आएंगे राज़स्तान के नव जवान काम करने के लिए आएंगे कोई उदपुर से आएगा कोई बासवड़ा से आएगा कोई भरतपुर से आएगा कोई कोटा से आएगा कोई अलवर से आएगा कोई जमेर से आएगा तो उनके स्वास्त की सुविदा के लिए भी अच्छी आरोके की विवस्थाएं बनेगी जो पूरे इलाके का लाप करेगी और इसलिए भाईयों बैनो पांच साल के भीतर भीतर यहां कितना बड़ा बनलाव आने वाला है इसका भली भातिय अंदाज कर सकते हैं भाईयों बैनो आज मैं एक ऐसे कारकम को यहां आरंब करने आया हूँ जिसमें मेरा घाटे का सोदा है भारत सरकार के लिए घाटे का सोदा है पुराने सरकार वाला काम आगे बढ़ा होता है तो भारत सरकार के खजाने में करीब करीब 40,000 करोड रुपे बच जाते हैं लेकिन ये बसुन राजी राज परिवार के सहुषकार तो है लेकिन राजस्तान का पानी पिने के कारण वो मारबाडी वाले भी सहुषकार है उन्होंने ऐसे भारत सरकार को जितना चूस सकती है चूसने का प्रयास किया है ये भारतिये जन्ता पार्टी में ही संभव होता है कि एक मुख्यमंत्री अपने राज्य के हित के लिए अपनी ही सरकार दिल्ली में हो तो भी अड़ जाएं और अपनी इच्छा मनवा करके रहें मैं बढ़ाई देता हूँ वसंद्राजी ने कि उन्होंने राजस्तान के पैसे बचाएं और भारत सरकार को योजना सही कैसे बने उसको करने के लिए उन्होंने प्रेजित किया और उसी का नतीजा है कि आज वसंद्राजी और धर्मंद्राजी ने मिलकर के कांगज पर लटके हुई इस प्रोजेक को जमीन पर उतारने का काम किया है मैं इन दोनों का बढ़ाई देता हूँ मैं राजस्तान का बढ़ाई देता हूँ और आप सब को भी बहुत बहुत शुब काम रहे देता हूँ मेरे साथ पूरी ताकत से बोले भारत माता की बार्ण मेर की धर्ती से अब देश को उर्जा मिलने वाली है ये डिफाइंदरी देश्ती उर्जा का प्रतिदित्व करने वाली है वो उर्जा यहीं से चल पड़े देश के हर कौने में पहुँचे यही शुब कामनाओं के साथ खमा गणी